रुक जाना नहीं तो कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बाहर के। तो दोस्तों, ये है रेडियो हिंदुस्तान और मैं हूँ वर्षा अग्रवाल। दोस्तों, ये सच है कि हमें कामयाब होने के लिए जूते चप्पल घिसने पड़ते हैं, मेहनत करनी पड़ती है, मशक्कत करनी पड़ती है। पर क्या होता ना, कभी कभी हम अपनी रोजाना की दिनचर्या से इतने इतने थक जाते हैं, इतने मायूस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि बस मन करता है सब चीज छोड़ दे, सारे काम छोड़ दे और सारी जिम्मेदारी को छोड़कर बस चादर तान के सो जाए कुछ घंटे, कुछ घंटे। मगर होता क्या है, काम हमें आदत आदत हमें काम करने की पड़ जाती है तो वो सोया भी तो नहीं जाता। चादर तान के हम एक घंटा भी अगर सो लेते फिर थोड़ी देर में हलचल शुरू हो जाती है। और फिर क्या होता है कि जब चादर तान भी लेना तो मन में हलचल मच जाती है, फिर से उठने की, फिर से कामयाब होने की और नई उड़ान भरने की। और लगता है कि चलो फिर से उसी दौड़ का, उसी रेस का हिस्सा बने जिसमें हम अक्सर हार जाते हैं। और फिर हमारे वो अपनों की दुआएं, अपनों की बातें याद आने लगती है जो हमें कामयाब होने की दुआ देते हैं और कहते हैं कि एक दिन तुम बहुत बड़े बनोगे, एक दिन चांद से चमक उठोगे, एक दिन। हाँ, चांद से, चांद से चमकना, शीतलता रखना कहाँ आसान होता है। चांद से चमके और शीतलता बरकरार रहे आसान नहीं होता है दोस्तों। उसके लिए भी तो अंधियारी रात से गुजरना पड़ता है ना, बादलों से लड़ना पड़ता है, ऊपर आना पड़ता है, बारिश से बचना पड़ता है, तभी तो बनते हैं हम चांद से। चांद से जिसे, चांद से जब बन जाते हैं ना, चांद जिसे सारी दुनिया चाहती है, चांद, चांद की तो दुनिया कायल है, सारी दुनिया फिदा है चांद पे। जबकि हम जानते हैं कि चांद में भी तो दाग होता है। दाग, दाग वो जो अपने मुश्किल के दौर में उसने पाए होते हैं, दाग वो जो उसने किसी के टिप्पणी में पाए होते हैं, कड़वी बातों के पाए होते हैं। कभी कामयाबी की कई लोग उसे ये भी कहते हैं कि ये, ये कभी कामयाब नहीं हो सकता है। कईयों की कड़वी बातों के दाग जो उसने पाए होते हैं।
यह चाँद से मतलब मैं पर्सन से कर रही हूँ। किन्हीं की बातों के जख्म जो उसने अपने सीने में पाए होते हैं। किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है दोस्तों। कभी घर की जिम्मेदारियों का तो कभी अपनों की कड़वी बातों का तो कभी खुद की ही ख्वाहिशों से लड़ना पड़ता है। कभी भावनात्मक तो कभी शारीरिक। इतना आसान कहाँ होता है कामयाबी हासिल करना, लेकिन जब हम जिस दिन इस कामयाबी कामयाबी को पा लेते हैं ना दोस्तों तो वो पल सचमुच एक हसीन पल होता है। हम भूल जाते हैं वो सारे दुख, वो कठिनाइयाँ जो हमने कभी झेली होती है। उस दौर को भूल जाते हैं, अपनों की उस चुपती बातों को भूल जाते हैं जो कभी अक्सर हमें हरा दिया करती थी। पर उस वक्त हमारे कुछ दोस्त, उस वक्त भी जो हमारे कुछ दोस्त जो हमारा साथ दे रहे होते हैं, या माँ बाप या भाई बहन, जिन्होंने हमेशा यही कहा होता है कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। ये वक्त भी गुजर जाएगा और कामयाबी का दौर भी आएगा। फिर से तेरा हो जाएगा, देखना एक दिन तुम भी चाँद से चमकोगे और सारा संसार तुम्हारा हो जाएगा। तो बस दोस्तों, इसीलिए कहते कि लड़ते रहो लड़ते रहो लड़ते रहो, चलते रहो, जब तक कि खुशियाँ भर भर कर आपकी झोली में ना आ जाए। वो कहते भी तो है ना कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा तुझसे पूछे कि बोल तेरी रजा क्या है। तो लगे रहो मुन्ना भाई और प्यार की झप्पी देते रहो खुद को हमेशा हमेशा। Thank you.